Hi guys, welcome to technical study zone. अगर आप मेरे चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों, आज एक बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट लेके आया हूँ जो कि निकल के आया है इंडिया पोस्ट से। तो क्या रिक्रूटमेंट है? रिक्रूटमेंट जो है ITI SKILLED Artisan का रिक्रूटमेंट है। तो आईटीआई कौन कौन सा ट्रेड अप्लाई कर सकता है, कौन कौन सा ट्रेड नहीं अप्लाई कर सकता है, क्या क्राइटेरिया है, तो डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएगा। तो इसको पता करने के लिए आपको जाना है इंडिया पोस्ट की ऑफिशियल वेबसाइट में, जो कि है India post dot G O V dot in. इस वेबसाइट पे जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एम्प्लॉय कॉर्नर, यहाँ पे सिंपली आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपको एक नया वेबसाइट खुल जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं utility dot C P T dot G O V dot in ऐसा कुछ वेबसाइट खुल जाएगा। फिर यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखने को मिलेगा। यहाँ पे जो सिंपली आपको जो है यहाँ पे जाना है, circulars rules and latest order, यहाँ पे जो है आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऑर्डर नंबर, कुछ डिटेल्स यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को दो नोटिस आया है। तो ये ऑर्डर नंबर है जिसमें आप लोग देख सकते हैं filling up of 25 post of staff car driver ordinary grade under direct recruitment at MMS Chennai. उसके बाद नीचे में ये देख सकते हैं filling up of 10 post of skilled artisan under direct recruitment at MMS Chennai. तो ये दोनों जो है आपका बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट आया है, एक ड्राइवर के लिए और एक जो है आपका आईटीआई के लिए स्किल्ड आर्टिशियन। तो पहले जो है स्किल्ड आर्टिशियन का क्या पोस्ट निकला है इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे जस्ट आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक पीडीएफ जो है आपको डाउनलोड हो जाएगा। पीडीएफ डाउनलोड हो गया, हो जाने के बाद यहाँ पे जो आपको डिटेल्स मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं department of sport, a, post India की तरफ से ये जो नोटिस आया है ये चेन्नई के रिक्रूटमेंट है। ये जो डेटेड है, डेटेड देख सकते हैं आप लोग 5/5/2021 डेटेड का है। और last date of receipt application जो है यहाँ पे 26/5/2021 अप टू 17 आवर्स। तो जो है लास्ट डेट रखा गया है 26/5 तक, ठीक है। और application are invited for the following post from eligible candidates दिया हुआ है। डिटेल्स वैकेंसी जो है नीचे दिया हुआ है। तो डिटेल्स वैकेंसी क्या है हम लोग देख लेते हैं। तो आईटीआई के लिए स्पेशली ये जो वैकेंसी है आईटीआई के लिए है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या पोस्ट है। नेम ऑफ द पोस्ट जो है MV Mechanic, मोटर व्हीकल मैकेनिक जो है, ये जो है स्किल्ड है, इसमें नंबर ऑफ़ वैकेंसी देख सकते हैं, पाँच है। एज लिमिट जो है अठारह से तीस साल तक और जो है एससी के लिए एक सीट है, ओबीसी के लिए एक सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है और यूआर जनरल के लिए दो सीट है, तो टोटल पाँच सीट है। उसके बाद जो है copper and tin smith skilled, इसमें भी आपका जो है एक वैकेंसी है जिसमें अठारह से तीस साल तक एज रखा है, यूआर में एक पोस्ट है। उसके बाद जो है Painter स्किल्ड में एक पोस्ट है जिसमें आपका एज लिमिट रखा है अठारह से तीस सेम, और इसमें ओबीसी में एक पोस्ट है। उसके बाद देख सकते हैं टायर मैन स्किल्ड, इसमें भी आपका एक पोस्ट है जिसमें आपका यूआर में एक पोस्ट है। उसके बाद मोटर व्हीकल इलेक्ट्रीशियन, तो मोटर व्हीकल इलेक्ट्रीशियन में आपका जो है एज लिमिट अठारह से तीस है, इसमें भी वैकेंसी दो है। दो वैकेंसी में जिसमें एक है आपका ई ओ बी सी के लिए और एक जो है ई डब्ल्यू एस के लिए, टोटल दो वैकेंसी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपका जो है ग्रेड पे दिया हुआ है उन्नीस हज़ार नौ सौ, उन्नीस सौ ग्रेड पे, उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक प्लस एडमिसेबल अलाउंस दिया हुआ है SKILLED Artisan के लिए। और क्या क्या कंडीशन यहाँ पे रखा गया है, तो यहाँ पे जो देख सकते हैं आप लोग जो मेथड ऑफ सिलेक्शन जो रखा गया है, मेथड ऑफ सिलेक्शन रखा गया है आपका only for trade test on the basis of syllabus respective trades. तो आपका ITI में जो जि, जिस ट्रेड का ट्रेड के लिए है आप, तो उसी ट्रेड में जो है आपका ट्रेड टेस्ट होगा। तो ट्रेड टेस्ट के हिसाब से जो है आपको सिलेक्शन होगा। एज लिमिट जो है, एज रिलैक्सेशन रखा गया है SC ST के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल। तो यहाँ पे देख सकते हैं instruction of the candidates index, आपका जो है फॉर्म भरना है इंग्लिश एंड तमिल में करेक्टली। उसके बाद जो देख सकते हैं आपको वन पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ उसमें आपको एफिक्स करना है, फिक्स करना है आपको ऑफलाइन फॉर्म में, और वो जो है गेजेटेड ऑफिसर से आपको साइन कराना है। उसके बाद देख सकते हैं आपको एक सौ रुपये का IPO Indian Postal Order जो है आपको उसमें देना है, ठीक है। अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हो, आपको पहले शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा पहले, ठीक है। तो अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो जाते हो तो उसके बाद आपको जो है चार सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा एग्ज़ाम देने के लिए। तो उस टाइम आपको एडमिट कार्ड आएगा, उस टाइम आपको चार सौ रुपये का पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा, उस टाइम आपको जो है चार सौ रुपये पेमेंट करना है। उसके बाद देख सकते हैं आप, आपका जो age age proof, date of birth, educational qualification जो डिटेल्स है, ये सब जो है आपको अटेस्टेड करके जेरॉक्स कॉपी जो है एप्लीकेशन के फॉर्म के साथ आपको अटैच करके भेजना है, ठीक है। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो आपको थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करना होगा। कोई भी अगर इनकरेक्टली अगर आप एप्लीकेशन फिल करते हो तो आपको जो है रिजेक्ट कर दिया गया जाएगा। और एनवेलप के ऊपर जो है आपको लिखना है कहाँ कि, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो और कहाँ आपको भेजना है। ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे नहीं मांग रहा है।
तो यहाँ पे बोल रहा है कि आ, आपको सब कुछ डिटेल्स जो है अटैचमेंट देना है, अगर आप नहीं देते तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये जो एप्लीकेशन भेजना है आपको ओनली स्पीड पोस्ट में भेजना है, दूसरा कोई पोस्ट से अगर आप भेजते हो तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ओनली स्पीड पोस्ट है जो आपको भेजना है। और एज जो है, एज क्राइटेरिया आपका एक सात दो हज़ार इक्कीस का कट ऑफ डेट रखा गया है, इसी हिसाब से सब किया जाएगा। उसके बाद जो है देख देख सकते हैं आपको सेपरेट, अगर आप दोनों पोस्ट के लिए एप्ली अप्लाई करना चाहते हो तो, तो सेपरेट सेपरेट एप्लीकेशन करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है भेजना है application for the post of envelope के ऊपर लिखना है, ठीक है। एनवलप जो आप भेजोगे उसमें एनवलप के ऊपर आपको लिखना है application for the post of, यहाँ पे आपका पोस्ट का name in Mail Motor Service Chennai, ये जो एड्रेस दिया है इसी ये टोटल लिखना है, ठीक है। ऊपर में application for the post of dash in the Mail Motor Service Chennai pin code, ठीक है, ये लिखना है ऊपर में, नहीं तो आपका जो फॉर्म जो है कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद जो एनवलप जो आपको भेजना है, एनवलप जो भेजना है यहाँ पे देख सकते हैं टू द टू द करके senior manager Mail Motor Service, ये जो एड्रेस है टोटल ये जो है इसमें आपको भेजना है। उसके बाद देख सकते हैं लास्ट डेट के बाद अगर आपका एप्लीकेशन मिलता है तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और एप्लीकेशन में आपको हर जगह जो है आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है, अगर नहीं करते हो तो आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद लिस्ट ऑफ मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स जो यहाँ पे दिया हुआ है देख सकते हैं। फॉर मैकेनिक, मैकेनिक ट्रेड के लिए जो है जो क्राइटेरिया है देखिए, सिर्फ टेंथ पास और आईटीआई होने से भी चलेगा, या फिर अगर आप क्लास एट पास हो उसके साथ आपका अगर एक साल का एक्सपीरियंस हो तो भी आप हर ट्रेड में अप्लाई कर सकते हो, कहीं भी ट्रेड में। तो देख सकते हैं एट पास जो कैंडिडेट है उसके लिए जो है एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चाहिए, और जो टेंथ पास है टेंथ पास के साथ सिर्फ आईटीआई सर्टिफिकेट देने में ही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं हेवी मोटर व्हीकल लाइसेंस चाहिए फॉर मैकेनिक ट्रेड के लिए, और जो है कम्युनिटी सर्टिफिकेट जो है S C S T O B C E W S जो है डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ जो से जो आपको मिला है वही देना है, और आईपीओ जो है हंड्रेड रुपीज़ का देना है। आधार ट्रेड जो है मैकेनिक छोड़कर जो आधार ट्रेड है उसके लिए जो है एट पास के लिए एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, और जो टेंथ पास है उसका आईटीआई सर्टिफिकेट से भी हो जाएगा, या फिर जिसके पास ओनली आईटीआई सर्टिफिकेट है टेंथ पास नहीं, मतलब एट पास ही हो आप लेकिन आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट है तो उस, उस टाइम पे जो है आपको आ, एक साल का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, ठीक है। मान लीजिए कहीं भी कोई ट्रेड आपका एट पास का ट्रेड हो और साथ में आपका आईटीआई पास हो आप, तो उसके लिए आपको जो है एक साल का एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, सिर्फ eight pass plus ITI certificate देने में ही हो जाएगा। अगर टेंथ पास हो तो टेंथ प्लस आईटीआई सर्टिफिकेट देने में हो जाएगा। और कास्ट सर्टिफिकेट जो है आपको देना है, और साथ में जो है हंड्रेड रुपीज़ का आपका आईपीओ देना है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है ये फॉर्म है, ये फॉर्म जो है आपको प्रिंट आउट करके यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना है। Application for the post of, यहाँ पे पोस्ट नेम आपको लिखना है। पोस्ट नेम जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे पोस्ट नेम जो है ये जो दिया हुआ है यही लिखना है। जैसे आप M V M dot V dot mechanic bracket में स्किल्ड, इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो मैकेनिक के लिए, तो आपको जैसे लिखा है वैसे ही सेम लिखना है। अगर आप Painter के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो Painter ब्रैकेट में आपको स्किल लिखना है। तो ऐसे करके जो आपको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप name, category, father's name, address of communication, date of birth, age as on एक सात दो हज़ार बीस में आपका कितना एज हो रहा है ये देना है, नेशनैलिटी डिटेल्स, एजुकेशन qualification, सब टोटल डिटेल्स देने के बाद आपको जो है यहाँ पे सिग्नेचर करना है, ठीक है। सिग्नेचर करने के बाद ये जो एड्रेस दिया है यहाँ पे आपको भेजना है विथ आपका जो जितना भी डॉक्यूमेंट्स है, चाहे टेंथ टेंथ पास हो, ITI पास हो, डेट ऑफ बर्थ हो, ठीक है, ये सब डिटेल्स जो है आपको भेजना है। और एक जो फोटोकॉपी आपको यहाँ पे जो साटना है, ये फोटोकॉपी आपको अटेस्टेड करना है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये है ITI के लिए बहुत ही अच्छा रिक्रूटमेंट। और दूसरा जो है मोटर व्हीकल जो ड्राइवर निकला है उसका देख लेते हैं। 25 पोस्ट जो ड्राइवर के लिए है ऑर्डिनरी ग्रेड, तो इसका पीडीएफ हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं, तो इसका डिटेल्स हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या दिया है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये आपका सेम जो है आपका चेन्नई से ही सेम रिक्रूटमेंट है। आपको ये भी 26 तारीख से पहले आपको जो है फॉर्म पहुंचना चाहिए ऑफलाइन। और स्टाफ कार ऑर्डिनरी ड्राइवर जो निकला है वैकेंसी, इसमें आपका एज लिमिट रखा है अट्ठास अठारह से सत्ताईस साल तक। एससी के लिए चार पोस्ट है, ओबीसी के लिए सात पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन पोस्ट है और यूआर कैटेगरी के लिए एक ग्यारह पोस्ट है। तो टोटल ट्वेंटी फाइव पोस्ट है ड्राइवर के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो। सेम ग्रेड पे है उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ, ठीक है। उसके साथ जो है आपका एडमिसे एडमिसेबल जो अलाउंस है मिल जाएगा। तो उसके बाद देख सकते हैं S C S T O B C अगर हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा। और जो है आपको ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए और आपको नॉलेज चाहिए motor mechanism conducting skill test. तो मोटर मैकेनिज़्म में आपको थोड़ा सा नॉलेज चाहिए, ठीक है। और जो आपका ड्राइविंग तो एकदम आना ही चाहिए, साथ में आपको जो ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए। तो यहाँ पे जो experience है आपको एटलीस्ट थ्री इयर्स का experience मांगा है, चाहे आपका लाइसेंस जो है लाइट मोटर व्हीकल हो या हेवी मोटर व्हीकल हो।
तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स दिया हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप मोटर व्हीकल ड्राइवर में अप्लाई करना चाहते हो तो टोटल जो है आपको फॉर्म भरना और कहाँ भेजना, ऊपर में application for the post of same ऐसे लिखना है, स्टाफ का ड्राइवर ऐसे करके लिखना है पिछले फॉर्म जैसा। तो अगर आप मोटर ड्राइवर के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हो तो आपको ये ये डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, tenth standard certificate, driving licence, heavy motor vehicle या फिर light motor vehicle, extract copy of licence from RTO, community certificate, experience certificate और जो है आपको हंड्रेड रुपीज़ का आईपीओ चाहिए। तो ये सब करके फिर आपको यहाँ पे एक फ़ोटो साटना है गजेटेड ऑफिसर से अटेस्टेड करके यहाँ पे आपको डिटेल्स भर के उसी एड्रेस पे चेन्नई में आपको जो है सेंड करना है। अगर आप ड्राइवर के पोस्ट के लिए भरना चाहते हो तो भर लीजिए, अगर आप ITI पोस्ट के लिए भरना चाहते हो जो जो जिसका जिसका ITI इस स्टेट का है तो वो लोग भर लीजिएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आपको कुछ दिक्कत हो रहा है तो कमेंट ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, आज के लिए इतना ही।